अब आप लोग बैठे हुए हैं, इतने सारे लोग, ये सवाल मेरा आप से है, आप मुझे हिंदी का कोई एक कवी बता दीजे, जिसने दोहे रचे हूं, आपने उसके दोहे NCRT में पढ़े हूं, कौन है, हिंदी के बहुत बड़े बड़े नाम है, हिंदी कवीयों में, बहु में से किसी ने भी अपने जीवन में दोहा रचा हूं, और वो दोहा आपकी किसी भी कोर्स बुक में पढ़ाया गया हूं, या हिंदी का दोहा आपने कभी अपनी NCRT की किताब में देखा आज तक? अब बढ़ते हैं आज के आखरी सवाल के साथ, और हमारा मानना है कि ये सवाल काफी अहम है, तो सर आपको क्या लगता है कि क्या दोहा हिंदी जबान की सिन्फ है, आपका क्या मानना है इस पे? देखिए दूसरा misconception है, जब मैंने दोहे के इतिहास को पढ़ने की कोशिश की, और मैं अब बुरंश के कभीयों को पढ़ा, उसके बाद भक्ति काल के दोहानिकारों को पढ़ा, फिर रीति काल के दोहानिकारों को पढ़ा, उसके बाद जब आधुनिक काल में पढ़ने की को पुशिश की तो मुझे कोई दुवानिगार ही नहीं मिला अब आप लोग बैठे हुए हैं इतने सारे लोग यह सवाल मेरा आप से है आप मुझे हिंदी का कोई एक कभी बता दीजे जिसने दोहे रचे हूं आपने उसके दोहे NCRT में पढ़े हूं कौन है हिंदी के बहुत ब महाकवियों में कि उन मेंसे किसी ने भी अपने जीवन में दोहा रचा हूं और वो दोहा आपकी किसी भी कोर्सबुक में पढ़ाया गया हूं यह हिंदी का दोहा आपने कभी अपनी NCRT की किताब में देखा आज तक क्या पढ़ाया जाता है अवदी और ब्रच के कबीर रहीम रस्खान रसलीन तुलसी इन्हीं को पढ़ाया जाता है ना तो अब ये कहना कि दावेदारी करना किसी के लिए भी अगर उर्दू दावेदारी करते हैं उर्दू वाले तो वो भी गलत है اور ہندی والے दावेदारी करते हैं तो वो भी खलत है वो इसलिए कि जब ये ये जबाने हंदी बहुत नई जबान है जब वो वजुद में आई तो दोहा तो वैसे ही विलुप्थ हो चुका था दोहा था ही नई तो हंदी में आता कहां से यही वजह हुई और फिर नई जबान थी और किसी भी छंद के विकास होने में दोहा कोई आज का नहीं है दोहा अगर आप उसका इतिहास पढ़ेंगे तो वो प्राकरत, पाली, थेर गाता, थेरी गाता तूटते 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 और वो शेफ होते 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 यहां तक उस शकल में बन पाया, बहारी लाल तक तो उसके विकास में अब पाली जबान किस दोर की थी? हजारों साल लग गए उसकी क्राफ्टिंग में उसको वजूद में आने में हजारों साल लग गए तो अब हिंदी एक नई जबान है ये नहीं कहा जा सकता कि हिंदी में दोहे नहीं कहे जा सकते हिंदी में बिल्कुल दोहे कहे जा सकते हैं आज अगर इसकी पहल हो जाएगी तो शायद आज से सौ साल बाद दोसो साल बाद, चारसो साल बाद हिंदी में भी खुब्सूरत दोहे कहे जाएगे लेकिन किसी भी नई जबान को असानी से नहीं अपनाता है कोई भी छंद उसी दराते जैसे घजल हिंदी में कहने में कोशिश की जाए तो वैसी नहीं दिखती जैसी अर्दू में दिखती है और अर्दू में जैसी दिखती है वैसी नहीं दिखती जैसी फार्सी में दिखती है तो अब ये सवाल कि ये चंद हिंदी का है तो ये सवाल ही गलत है क्योंकि ये हिंदी का हिंदी पैदा हुई है दो सो साल पहले और चंद है एक हजार साल से भी ज्यादा पुराना उससे पहले रिकॉर्ड ही नहीं है कब का है हजार साल का तो रिकॉर्ड है तो इतने पुराने च्छंद को एक नई जबान से जोड़ना कि ये क्या उसका है पढ़ रहे हैं हम अफदी में अब एक और एहम बात कोई अगर ये कहे कि अफदी और ब्रज जो हैं यही हिंदी है तो बिलकुल भी नहीं है बहुत बड़ी लडाई है ये खड़ी बोली है हिंदी हिंदी और उर्दु खड़ी बोलिया है और अब भरंच से उसकी टूटी होई शाखाएं जितनी है वो सब ये बोलिया है इसका कोई भी तालुक अबदी वबरच का हिंदी से नहीं तो हमें अब बात इन्होंने जबान की गई तो जबान पर ही बात करने के हिंदी में चलिए हिंदी में इसलिए ज्यादा पॉपलर हुआ इसके एक रीजन ये था कि हिंदी वालों ने बहुत अच्छा काम ये किया कि दोहे को अपनाया उन्होंने कोर्जबुक्स में दोहा पढ़ाया वो नहीं पढ़ाते तो दोहा जिन्दा नहीं रहता हिंदी के विद्वानों ने ट्रांसलेशन की है अब भ्रजबुक्स से नागरी लिपी तक दोहे को लेके आए और सुफियों तक पर काम किया उन्होंने तो यहां बे विद्वानों का एक बहुत बड़ा काम है जो उर्दु के विद्वानों ने नहीं किया इवन वो तो कॉर्स बुक में भी नहीं पढ़ाते तुवे कुछ तो दोहा जो जिन्दा है वो हिंदी के विद्वानों की वज़ा से जिन्दा है तो यह तो एक बहुत बड़ा कारनामा हिंदी का है लेकिन जबान का मौताज नहीं है दोहा अब मसलन अब हम लोग अगर बात करें कबीर की तो आप लोग हैरानी होगी यह देख के कबीर के सेकडों दोहे हैं जिनके अंदर कबीर ने फार्सी और अर्बी का इस्तिमाल किया है मैं और और खाली कबीर की बात नहीं है बिहारी बिहारी ने अर्भी का इस्तिमाल किया है लिखन बैठ जाकी सभी गहे गहे गरब गुरूर अब ये शबीह और गुरूर अब ये बहुत इंट्रेस्टिंग बात है और सीखने वाली बात है कि एक डिवेट ये चलती है कि हमें किन लफजों को इस सिंफ में इस्तिमाल करना है और किन को नहीं करना है अब वो ब्रज की शायरी कर रहे हैं अगर ब्रज का डायलेक्ट डिफरेंट है अर्भी के डायलेक्ट से ये इसलिए एक्सपेरिमेंट सक्सेस्फुल हुआ कि उन्होंने अर्भी को ब्रज के डायलेक्ट में इस्तिमाल किया है अर्भी के असली शकल में करते तो भंग हो जाता ले भंग होती तो लिखन बैट जाकी सभी गय गय गरब गुरूर तो क्या बात बनी वैसे ही बनी जैसे लिए लोग कहते हैं कि सिग्रेट का इस्तिमाल कर रही है उर्दू के शेर में ठीक है तो सिग्रेट का उर्दू करन कर दे तो शायद सक्सेस्फुल इस्तिमाल हो जाए रहो तो कुछ कबीर के दोहे सुनिए जहां फार्सी का इस्तिमाल है गगन मंडल के बीच में तहवा जलके नूर निगुरा महलन पावई पहुँचेगा गुरु नूर पियारस पिया तो जानिये उत्रे नहीं खुमार नाम अमल आता रहे पिये अमीरस सार कबीर गाफिल क्यों करे कबीर गाफिल क्या करे आया काल नजीक कान पकर के ले चला जो अजिया हिखटीक अब कबीर ने यहां पे गाफिल भी इस्तिमाल कर लिया नजीक मनस्दीक को वो कहरा नजीक वही चीज़ है कि जो रिदास के यहां बहुत अर्बी फारसी है जितने दोहा निगार हैं मुझे तो कोई भी ऐसा नहीं मिला कि जिसने जिद कर ली हो कि मैं तो बरजी कहूंगा या कोई अवधी में मिला हो कि ये तो फैर अवधी के हैं कबीर का ज्यादा तो किसी किया जिद नहीं है उन्होंने सारी भाशाओं को अपनाया है लेकिन हाँ इस बात का ख्याल रख्था है और जो मेरे लिए भी बहुत सीखने वाली बात थी कि लफजों की गैद नहीं है डायलिक्ट की गैद है तो हमें यह लगता है कि जो भी अभी डिसकुशन हुआ और जिस तरीके से मिस्कंसेप्शन को तोड़ा गया जो हमारी ओडियंस में लोग बैठे हैं हमें उमीद है कि शायद उनके पास भी कुछ ऐसे सवलात होंगे तो वो आप से करना चाहते हैं तो अब हम बढ़ेंगे अपने सेग्मेंट में जिसमें हमारी ओडियंस हमसे सवाल पूछ सकती है जायरी का मामला क्या होता है कि मेरा मानना यह है कि कोई शायर बन नहीं सकता शायर पैदा होता है और जो पैदा होता उसका जहन मौजू होता है और उसको किसी से चेक कराने की जरूरत नहीं ठीक है आपका जहन मौजू है और एक बार आपने अच्छे दोवे पढ़ लिया साधिजा को भी पढ़ना बहुत जरूरी है बहुत जहन तरकीवे सीखते हैं आपने उन्हें एक बार पढ़ लिया तो आपको पढ़ते पढ़ते और पहले दिन आपको लेखक थोड़ी बनना है अब पाठक बनना है जब तक आप अच्छे पाठक नहीं बनेंगे तो लेखक कैसे बन जाएंगे अब अब आपने आपने अब ही है या वो खड़ी है उर्दू और इंदी कर दो हमने हिंदी के आखरत में जहां हम लोगों ने बच्पन से पढ़ा कि हिंदी ये मानती है कि अवधी बधेली बुंदेली और ठड़ी ये सारी की सारी बोलियां जो है ये हिंदी का ही हिस्सा है और यह हिंदी है ये बहुत इंट्रेस्टिंग सवाल इन्हों ने किया है इसलिए मैंने ये वाज़े किया कि वो नहीं अवधी और ब्रज हिंदी नहीं है क्योंकि हुआ ये है कि कुछ हिंदी के विद्वानों ने ये बात लिखी है है कि ये तो खैर ब्रज और अवधी की बात कर रहे हैं वो तो ये लिख रहे हैं कि अब्रज को पुरानी हिंदी लिखते हैं कि अब्रज जो है ये पुरानी हिंदी है जिसकी स्क्रिप्ट भी डिफरेंट है भाई भाशा जो बनती है वो लिपी से बनती है जब आपकी लिपी ही अलग है नागरी लिपी तो आपकी बारवी सदी की है और अब भरंश तो आपकी जब तक अब भरंश में कितने दोहे कहे जा चुके थे कितने कावे की रचना हो चुकी थी अब ब्रश्ट तो आपकी नागरी लिपी से भी पुरानी भाशा है तो ये इस बात से मैं तो सहमत नहीं हूँ कि वो पुरानी हिंदी है क्योंकि एक वाक्या है कि जो हिंदी के बाबा आदम है वो आपके हैं भारते इंदु हरिश्चन भारते इंदु हरिश्चन ने ये सिलसला शुरू किया और ये निस्वी सदी की बात है जादा पुरानी नहीं है पहले हिंदी के कभी बाने गए और उन्होंने खुद एक जगा ये बात लिखी अच्छा उन्होंने हिंदी में नसर बहुत लिखी है और जब वो शायरी करते थे शायरी में दोहानिगारी भी उन्होंने बहुत की है बहुत दोहे आपको मिलेंगे आप इंटरनेट पे भी सर्च करेंगे तो आपको भारते इंदु के दोहे मिल जाएंगे तो भारते इंदु जब दोहे अच्छा फ्रंट लाइन पे थे हिंदी के प्रोमोशन के लिए भारते इंदु और उनके साथ बागी सब कभी एक मोर्चा खुल दिया था हिंदी के लिए और मानते थे कि खड़ी बोली गई है लेकिन वहीं जब वो दोहे रच्छते थे तो उनके सारे दोहे जो है वो ब्रज में है उन्होंने उस हिंदी का प्रयोग ब्रज में नहीं किया और उन्होंने एक जिगा ये बात लिखी कि अभी इस भाशा का इतना विकास ही नहीं हो पाया है कि इसके अंदर कावे की रचना हो सकी असल में जबान के साथ मामला ये है कि जबान का जो सफर है वो बहुत ही इंटरिस्टिंग सफर है हमारे पैनलिस्ट उर्दू के लिए जो है बाबर इमाम साहब वो खुद इस हवाले से बड़ी अच्छी गुफटगू उनसे हमारी रहती है और हम चाहेंगे कि जब वो पैनल पर आएं तो वो इस हवाले से भी थोड़ी से गुफटगू जरूर करें जबान की तरकी के सिलसले में इसलिए कि अगर आपको जबान का सफर समझ में आने लगेगा तो यकीनन आप फिर जबान बरतने की आपकी सलाहियत अतनी ज़्यादा बढ़ेगी जहां तक हमारी उनकी अनस भाई की गुफटगू आमतर के उपर रहती है तो अगर देखा जाए तो इस्ते की अदब दो तरह का होता है एक अदब होता है अवामी अदब एक होता है मफशूसीन का अदब عوامی عدب اگر آپ पढ़ें आप पढ़ें मंटो को पढ़ें आप असमत चुक्ताई को पढ़ें आप प्रेंचंद को पढ़ें जिन्होंने अदब लिखा है इनकी जबान जब आप देखेंगे तो आप अगर उसको देवनाग्री में लिख देंगे आप कुछ नगरें उसको देवनागरी में लिख देंगे वो कहेगा के साब पढ़ने वाला काई ये हिंदी है उसी को आप फार्egan रिसम लिख दें आप कहिएगा के साहब ये उर्दू है तो वाक्या ये है कि ना तो हिंदी एकजिस्ट करती है ना अर्दू एक्जिस्ट करती है हकीकटन एक्जिस्ट करती है एक हिंद्वी जबान वो जबान के जो मुक्तलिफ तहजीबों मुक्तलिफ जबानों मुक्तलिफ इलाकों की बोलियों को मिला के बनी उसको एक स्क्रिप्ट दी गई उसको स्क्रिप्ट दिये जाने के बाद उस उसकी सरपरस्ती की और किसी भी जबान के साथ किसी भी जबान की मिराज किसी भी लवज की मिराज तब है कि जब उसको शायर इस्तेमाल कर ले जब तक उस जबान उस लवज को शायर नहीं इस्तेमाल कर लेता अभी जैसा अनस भाई ने फरमाया कि अभी भारतेंदू कहते हैं कि भी ये जबान इतनी विक्सित नहीं हुई है कि शायरी की जा सके उसका सबब क्या है ये बहुत गहरी और बहुत अहम बात है कि आप ये देखें कि जो हर जबान का एक सौती माहौल होता है एक वोकल उसकी एक फॉनेटिक्स उसकी होती है अब मिसाल के तोर पे अगर आप अरबी सुनेंगे या संस्क्रिट सुनेंगे तो आप ये महसूस करेंगे कि इसमें जो अलफाज बोले जाते हैं उनमें आपकी जबान और आपकी आवाज बलंद होती है उसी की जगा जब आप फार्सी बोल रहे होते हैं तो आपकी आवाज नर्म हो जाती है और ये जबान जो बनी अर्दू या हिंदू या हिंदी भी आप जिसको कह लिए ये इसका एतना हसीन इमतिजाज है कि इसने जब बलंद आहंगी चाही तो संस्क्रिट से लोहू ले लिया जब इसको अपने नजाकत का बयान करना हुआ तो इसने फार्सी से शबनम ले ली तो इस तरह ये जबान बनी और अब क्या हो रहा है कि इस जबान को जबरदस्ती पॉल्यूट किया जा रहा है इस फॉल्यूट करने के सिस्टम से हर लिखने वाले को बचना चाहिए आप संस्क्रिट जबान का हर वो लफ्स इस्तेमाल कर सकते हैं कि जो इसके सौटी नजाम में आ जा रहा है जो इसके सौटी नजाम में आके ऐलियन नहीं लगता है कोई अजनबी नहीं लगता है उसी तरह आप फार्सी का क्यों साब अगर एक बात एक मिनट के लिए यह मानने कि मुसल्मानों ने डिवलप की तो क्यों तमाम अरबी और फार्सी के अलफाज क्यों नहीं ले लिए उर्दू ने इसलिए कि हमारी समात उसको कुबूली नहीं करेगी हमारे सुनने का भी तो एक नजाम है अगर आपके बोलने का आपके लिखने का एक नजाम है तो हमारे सुनने का भी तो एक नजाम है हमारे कान उन पर्म्यूटेशन्स कॉम्बिनेशन्स के साथ उस लफ़ को के जो हम जबरदस्ती घुसेड़ रहे हैं उसको एकसेप्ट नहीं करते हैं रद कर देते हैं तो ये खास तोर से हर शायर को इस बात का इहसास इस बात की हिस होनी चाहिए कि कौन जो लवज वो इस्तेमाल कर रहा है क्या वो लवज हमारी इस जबान के सौती निजाम के है अगर है तो ठीक है और अगर नहीं है तो रद कर दीजी ने का मौका में रहा है जो और्डों हिंदी के डिफरेंस के बात है हाला कि अफिर साहब ने उसको वाज़े कर दिया ए उसी के मजीद रिजाहत यहां पर एक बहुत बहुत है रखी और्डों के हुआज़े से हम चाहते हैं कि जो ढिफरेंस है हिंदुस्तानी जबान में अर्डों का पहलू और हिंदी का पहलू वो तुर्द और बहुत सारी आवाज हुड़ू और फार्सी की कॉमन हैं जिसे काफ, फे, शी, वो आवाज भी है यहाँ भी है तो वो ऐज़ेटिस फार्सी से उड़ू ने ले लिया और उसको ऐज़ेटिस दूस कर लिया लेकिन जब वही अलफाज हिंदी में आए तो वो मुकब्र उस्तोर आवाज थी नहीं हिंदी में जैसे फे नहीं थी, शीन नहीं थी, काफ नहीं साथ खे नहीं थी यह आवाज नहीं थी तो इसलिए या तो अब अन अलफाज को उनकी अपनी आवाजों के साथ हिंदी बते तो जब हिंदी उन आवाजों के साथ बरती है तो ऐसा लगता है कि फॉरेन अर्फाज है तो जो कबीर ने काम किया वो कौन सा लफ्स था आपने भी नजीक हाँ नजीक नजीक को नजीक कर लिया और इस इतवार से वो लफ्स किस तरह से घुल गया तो हमारी जबान भर ठूट चुकी है और हिंदी में भी ऐसे अर्फास बुले जा रहे है जो फार्सी एकसेंट और फार्सी फार्सी आवाजों का इस्तेमाल उसमें भो रहा है और एड्जिस्ट कर जा रहे है रहे हैं लेकिन अगर नहीं कर रहे हैं तो पर दो कि Claynaz को को रिखा इतने वरे शाहिए नहीं नीं नि सकते थे लूँ तो उस तरह से यह रवादारी और गुल्प्याईश का पहलो जब टक जोलारों में बखता जाएगा मिरे का... बैस में मजीद कुछ कहना चाहता हूँ नहीं, इसमें एक मामला ओरहा हुँए, यह एक तरफा बात है बहुत अच्छी बात है। इन्होंने कई तॉलरmerce की बात है लेकि तॉलर्णस एक तरफा नहीं होना चाहिए जब हिंदी में जाहिर जी बात है कि हिंदी वाले काफ ठीक है घ्वैन इन आवाजे बहुत मुश्किल से निकाल सकते हैं क्योंकि यह आवाजे उनके पास हैं यह मखरजी नहीं है तो अब लीजे कि हिंदी की तरफ प्रा है ठीक है अगर उर्दू वाला उसको पढ़ेगा प्रिया पढ़ना है तो वो प्रिया पढ़ेगा लेकिन वो उर्दू वाला और बहुत हख और एक लाइसेंस के साथ उसको वैसे ही बान देगा प्रयोग है तो वो कहेगा प्रयोग अब प्रयोग को तो वो acceptance दोनों तरफ से respect होना चाहिए language को अगर उर्दू में वही मामला है कि प्रा नहीं है श्रा नहीं है ऐसे वो आवाजें नहीं है कि जिनमें आदे हर्फ इस्तेमाल होते हैं हाँ सैयुक्त वियंजन जो हिंदी के हैं वो उर्दू में नहीं है तो दोनों तरफ liberty बराबर से होनी चाहिए और उर्दू वालों को हिंदी वालों को समजना चाहिए हिंदी वालों को sport को समजना चाहिए बहुत बहुत शुक्रिया यह शेशन गालबान हमारे टीम ने बताया कि कुछ जरा सा लंबा हो गया है उसके लिए माधरत चाहते हैं मगर यह के हमको यकीन है कि हमारे आडियन्स ने इस सेशन को काफी इंजॉय किया होगा